Good morning dear students, today we will draw a kite and color it. सबसे पहले हम सीधी लाइन लगाएंगे, जिसकी लेंद है 3 इंच. 1, 2, 3. उसके बाद हम 1 and half. इसके सेंटर में हम डॉट लगाएंगे, 1 and half. और स्केल को ऐसे रखते हुए, फिर से हम 3 इंच रखेंगे. सीधी लाइन के लेफ्ट साइड 1 and half इंच और राइट साइड भी 1 and half इंच. इसके बाद हम यहां से यहां तक लाइन लगाते हुए, उससे आगे 1 इंच पर एक और डोट लगाएंगे. और इस लाइन को सीधा, यहां से यहां मिलाएंगे. ऐसे ही हम राइट साइड करेंगे. और राइट साइड करेंगे. सेंटर वाली लाइन से हम एक और लाइन लगाएंगे. जिसको हम ऐसे उपर के तरफ ले जाते हुए, दूसरी लाइन के साथ मिलाएंगे. लाइन को हम डबल करेंगे. और यह लाइन इसको हम एरेज करेंगे. तेजाइन के लिए काइट के लाइन के पास हम एक सरकल बनाएंगे. उसके बाद हम ब्लेक स्केच पैंड से आउटलाइन करेंगे. काइट में हम त्रे कलर्स यूज़ करेंगे. ग्रिन, रेड और येलो. सेंटर वारी लाइन में हम येलो कलर यूज़ करेंगे. उसके बाद सरकल में हम रेड कलर यूज़ करेंगे. कलर करते हुए आपको लाइन का ध्यान रखना है. आप लाइन से बार बिल्कुल नहीं निकालेंगे. उसके बाद हम ग्रीन कलर यूज़ करेंगे. ओके स्टूडेंट्स हमारी काइट कम्प्लेट हो चुकी है. आपको भी बिल्कुल ऐसे ही अपने काइट को कम्प्लेट करना है. थैंक यूज़ एन हैव नाइस दे.